आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello Students, इस Question में हमें Find करना है कि इस Object की Image कहाँ पे बनेगी इस Point O से तो अगर हम First Lens को देखें तो यह Convex Lens है और Second Lens है Concave Lens और Third Lens है Convex Lens Lens Formula को अपलाई करेंगे तो 1 by V minus 1 by U Equal to होता है 1 by F पहले Lens के लिए लगाएंगे तो U इस Case में क्या हो जाएगा minus 30 हो जाएगा 1 by V1 हम लोग Find करेंगे यानि कि पहले Lens से Image की Distance minus 1 by minus 30 यह हो जाएगा According to Sign Convention equal to 1 by plus 10 यह हो गया Focal Lens तो 1 by V1 equal to हो जाएगा 1 by 10 minus 1 by 30 LC हम ले ले लेंगे तो 30 उपर बचेगा 20 1 by V1 यहाँ पर 300 बचेगा यह value हो जाएगी 1 divided by 15 that means कि V1 is equal to बनेगा plus 15 cm पर तो इस Lens से plus 15 cm कहाँ पर आ रहा है यह 3rd वाले Lens के अंदर आ रहा तो अब 2 Lens के लिए यह जो Image बनी है यहाँ पर I1 यह किसके लिए Act करेगा Object के लिए Act करेगा तो Same Formula हम लोग किसके लिए apply करेंगे Concave Lens के लिए ठीक है तो यहाँ पर Concave Lens के लिए Same Formula अपलाई करते हैं तो 1 by V minus 1 by यहाँ पर क्या लिखेंगे U जो लिखेंगे यह plus 10 होगा because जो Right Side में हमारी Object है जो I1 है वो Object की तरह Act कर रहा है तो यहाँ पर plus 10 लिख दिया तो यह 10 होगया इक्वल टू 1 divided by अब इसका focal length लिखोगे तो minus 10 लिखेंगे Concave Lens का focal length minus 10 होता है तो 1 by V की value 0 आगी that means V कहाँ पर बनेगा इसमें infinity पर बनेगा यानि कि इस Object से अगर कोई Ray आ रही होगी तो इस Point पर वो जाना चाह रही है I1 पर वो जाना चाहरी converge होना चाहरी है लेकिन यहाँ पर जो Concave Lens लगा हुआ है इसकी वज़े से यह Ray क्या होंगी diverge हो जाएंगी और यह Parallel Raise हो जाएंगी क्योंकि यहाँ पर बताया गया है कि जो Final Image है वो infinity पर बन रही है तो अब यहाँ से Third के यह सम लोग Third Lens के लिए बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं कि जो Final Image बनेगी वो Lens 3 से Refraction के बाद उसके Focus पर बनेगी क्योंकि Parallel Raise जो होती है वो Focus पर आकिमिट करती है तो Third Lens से कितनी दूरी पर Final Image बनेगी आई वो 30 cm पर बनेगी तो O से अगर दिस्टेंस केलकुलेट करेंगे तो Image दिस्टेंस हो जाएगी from O equal to देखे 30 प्लस 5 प्लस 10 प्लस 30 करेंगे 30 प्लस 5 प्लस 10 प्लस 30 यह 60 और यह 70 75 हो जाएगा टोटल तो यह 75 cm हमारा अंसर होगा Thank you Classics टुटल से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज जी डाउनलूट करेंगे डाउटनेट आप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 पर